हरिओम, आप लोगों का maya graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज मैं आप लोगों को coreldraw में interactive fill tool से एक 3D Logo कैसे क्रिएट करना है उसके बारे में बता रहा हूँ। सो अभी क्या है, पहले एक रेक्टेंगल टूल लेता हूँ, विथ साइज मैं आपको बता रहा हूँ। अभी क्या है, इसका विड्थ क्या है, एक फोर्टी बाय हंड्रेड देता हूँ। हाइट मैंने हंड्रेड एम एम दिया है और उसका विड्थ क्या है, फोर्टी है। इस बॉक्स को क्या है, अभी कंट्रोल सी कंट्रोल वी बोलता हूँ तो कॉपी पेस्ट हो गया। कॉपी पेस्ट करने के बाद अभी इसको क्या है, एक ट्वेंटी बाय एटी देता हूँ। Twenty M M by eighty M M दिया मैंने। इतना देने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इसको शेप टूल लेता हूँ। ये क्या है, शेप टूल है। इस शेप टूल को क्या है, ऐसे क्लिक करके ऐसे ड्रैग कर लेता हूँ तो देखो अभी ये कॉर्नर आर्क हो गया। अभी कंप्लीट ड्रैग करना है तो कंप्लीट आर्क बन गया। इसी तरह इस बॉक्स को भी क्या है, ऐसे क्लिक करके ऐसे ड्रैग करता हूँ तो देखो अभी ऐसा कंप्लीट ये हो गया। ओके, अभी इतना आर्क करने के बाद अभी देखो ये ऑब्जेक्ट जो है, ये ऑब्जेक्ट क्या है, बैक साइड में है, ये ऑब्जेक्ट क्या है, फ्रंट में है। अभी इन दोनों को सिलेक्ट करके आपको क्या करना है, बैक माइनस फ्रंट करना है। बैक में से फ्रंट माइनस हो गया। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी इसको क्या है, अभी ये सिंगल ऑब्जेक्ट है। अभी देखो एक कलर देता हूँ तो देखो अभी ये सिंगल ऑब्जेक्ट है। अभी इस कलर को अभी रिमूव करना है तो इस क्रॉस मार्क में आके आपको लेफ्ट क्लिक करना है तो ये क्या हो गया, इसका कलर रिमूव हो गया। सो कलर रिमूव होने के बाद अभी इसको क्लिक करता हूँ और एक बार आप क्लिक करो तो ये पॉइंट पॉइंट का ये आता है। कंट्रोल के साथ ऐसे रोटेट करता हूँ, देखो अभी ऐसे रोटेट हो गया। जैसे ये 90 डिग्री रोटेट होता है आपको माउस राइट क्लिक करना है तो और एक कॉपी हो गया ये, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इसको मैं क्या करता हूँ, इस पोर्शन को आप ले लो। इधर क्या है, एक फिर से रेक्टेंगल टूल लेता हूँ, लेके अभी क्या है, इधर जैसे इधर नोड करके आता है तभी आपको क्लिक करके इधर तक आपको लेना है। जैसे इधर स्नैप होता है छोड़ देता हूँ। अभी इसका साइज़ क्या है, ten by ten M M आपको इधर बता रहा है। तो अभी मैं इसको क्या है, एक ट्वेल्व बाय ट्वेल्व करता हूँ, twelve M M by twelve M M लेता हूँ, एंटर देता हूँ तो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी इसको एक बार और एक बार मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको क्या है, ऐसे पॉइंट पॉइंट आता है। इस पॉइंट पॉइंट को क्या है, ऐसे क्लिक करके ऐसे ड्रैग करता हूँ तो जैसे इधर सेंटर करके स्नैप होता है तब आपको क्लिक छोड़ देना है। ये स्नैप क्यों हो रहा है, व्यू के अंदर क्या है, स्नैप टू ऑब्जेक्ट एक्टिव है, इसको कभी भी एक्टिव रखना है। सो अभी इसको अभी मैं क्या करता हूँ, इसको एक बार इसे क्लिक करने के बाद कंट्रोल के साथ ऐसे रोटेट कर लो। देखो अभी ऐसे एक 90 डिग्री रोटेट होने के बाद अभी देखो इधर आपको बता रहा है 90 डिग्री रोटेट होने के बाद माउस राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ने से क्या होता है, कॉपी हो गया। अभी इसको कंट्रोल आर बोलता हूँ तो रिपीट हो गया। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी क्या है, इस बॉक्स को लेता हूँ। ओके, नहीं तो आप ऐसे ड्रैग भी कर सकते हैं। शिफ्ट के साथ इस बॉक्स को लेता हूँ, यानी ये दोनों बॉक्स सिलेक्टेड है अभी। ओके, ये दोनों बॉक्स सिलेक्टेड है। शिफ्ट के साथ इसको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करके आपको क्या है, बैक माइनस फ्रंट बोलना है। तो देखो अभी इतना कट हो गया।
ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। इसी तरह क्या है, ये दोनों स्ट्रिप लेता हूँ, लेके शिफ्ट के साथ इसको सिलेक्ट करना है, फिर से आपको बैक माइनस फ्रंट करना है। देखो अभी ये ऐसा कट हो गया। अभी ये क्या है, ये दोनों मिलके एक ही है, सिंगल ऑब्जेक्ट है। ओके, सो ये क्या है, ज्वाइन तो नहीं है, ज्वाइन तो नहीं है, फिर भी क्या है, सिंगल ऑब्जेक्ट है। तो इसको सेपरेट करने के लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इसको सिलेक्ट करके कंट्रोल के करना है। कंट्रोल के बोलने से क्या है, ब्रेक होता है। कंट्रोल के आपको अरेंज में भी इधर है, जैसे अभी समझो इसको सिलेक्ट करता हूँ, देखो अभी अरेंज में आके ब्रेक करवा पार्ट करके है, इसको क्लिक करता हूँ तो भी ब्रेक हो गया, यानी अलग अलग हो गया। ये आपको समझ में आ गया। अभी इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करके कंट्रोल सी कंट्रोल वी बोलता हूँ तो कॉपी पेस्ट हो गया। कॉपी पेस्ट होने के बाद अभी मुझे कीबोर्ड से मूवमेंट करना है, तो डिस्टेंस के लिए अभी मैं क्या करता हूँ, एक बार आपको बाहर क्लिक करना है। बाहर क्लिक करने से इधर क्या है, नर्ज डिस्टेंस करके है। तो अभी ये इधर से इधर आपका डिस्टेंस क्या है, टेन एम एम का है, तो वन थर्ड स्पेस लेता हूँ, यानी इसमें क्या है अभी एक थ्री पॉइंट थ्री लेता हूँ। इधर डबल क्लिक करो आप, थ्री पॉइंट थ्री एम एम देता हूँ, एंटर देता हूँ। एंटर देने के बाद आप कीबोर्ड से जैसे एरो आप प्रेस करेंगे तो देखो अभी थ्री पॉइंट थ्री एम एम हुआ। वन मोर टाइम आपको प्रेस करना है तो क्या हो गया, सिक्स पॉइंट सिक्स आ गया। आने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इधर स्मार्ट फिल से क्या है, इधर क्लिक करो आप, तो इधर फिल हो गया ये। फिल होने के बाद इसी ऑब्जेक्ट को क्या है, और एक बार मैं ऐसे पीछे लेता हूँ, बैक साइड लेता हूँ, और एक बार ऐसे क्लिक करो। एक बार क्लिक करने से देखो ये पोर्शन आपको इधर दिख रहा है, तो इस पोर्शन को क्या है, ऐसे स्मार्ट फिल करता हूँ फिर से। करने के बाद अभी इस पोर्शन को सिलेक्ट करके डिलीट कर देता हूँ। देखो अभी ये डिलीट हो गया। स्मार्ट फिल से इधर क्लिक करता हूँ तो देखो अभी ये फिल हो गया। ओके, ये तीन पोर्शन हो गया अभी। तो अभी मैं इसमें क्या करता हूँ, ये जो ऊपर का पोर्शन है इस पोर्शन को सिलेक्ट करते हुए अभी मैं क्या करता हूँ, interactive fill tool लेता हूँ, लेके ऐसे क्लिक करके आप क्या है ऐसे ड्रैग करो। अभी ऐसे नीचे से ऐसे ऊपर तक लेता हूँ, ऐसे लेता हूँ मैं। सो कंट्रोल के साथ लिया तो स्ट्रेट में आ गया। अभी क्या है, एक रेड पॉइंट और एक रेड को ऐसे ड्रैग करके इस डॉटेड लाइन पे छोड़ देता हूँ तो देखो भी ऐसा रेड आ गया। अभी इसको क्या है, लीनियर है तो रेडियल बोल देता हूँ। रेडियल बोलने के बाद इस पॉइंट को क्या है ऐसे ऊपर लेता हूँ, इस पॉइंट को ऐसे क्या है नीचे लेके आओ, कंट्रोल के साथ लेता हूँ तो ऐसे स्ट्रेट में आ रहा है। तो ये जो नीचे जो पॉइंट है इस पॉइंट को ब्लैक कलर दे देता हूँ, देखो भी ऐसा आ गया। और ये जो पॉइंट है इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं, इधर थोड़ा मैं वाइट लिया है तो अभी इसको देखो अभी ऐसे शाइनिंग जैसा आपको लग रहा है। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इस, इस पोर्शन को एक बार क्लिक करता हूँ, क्लिक करके अभी मैं क्या करता हूँ, इसको इधर से ऐसे ड्रैग करो आप, ड्रैग करके इसको क्या है नॉर्मल एक रेड शेड देता हूँ तो रेड शेड आ गया। रेड शेड आने के बाद अब अभी इस पॉइंट को सिलेक्ट करके थोड़ी देर तक इधर कलर में होल्ड करना है। होल्ड करने के बाद थोड़ा लाइट शेड क्लिक करता हूँ तो देखो अभी ऐसा आ गया।
तो अभी मैं क्या करता हूँ, इस पोर्शन को आप सिलेक्ट करो। सिलेक्ट करके अभी आपको क्या करना है, कंट्रोल के साथ ऐसे ले, नीचे लेता हूँ तो स्ट्रेट में आ रहा है। अभी इस पॉइंट को क्या है, फिर से इधर ब्लैक कलर दे देता हूँ तो देखो अभी ऐसा आ गया। इसमें आप थोड़ा मूवमेंट कर सकते हैं, आपको जितना चाहिए वैसे आप ले सकते हैं। सो अभी इन सबको आप सेलेक्ट करो। सेलेक्ट करके इसका जो आउटलाइन है इसको राइट क्लिक करता हूँ तो रिमूव हो गया। अभी इसको क्या है, कंट्रोल जी बोलता हूँ। कंट्रोल जी बोलने से ग्रुप होता है। इससे पहले अभी इसका जो शेड है इसको थोड़ा ऐसे मूवमेंट कर लेता हूँ, इसको थोड़ा डेप्थ देता हूँ इधर, देखो अभी ऐसा आ रहा है। अभी इस शेड को क्या है, थोड़ा डार्क शेड देता हूँ। रेड में थोड़ी देर तक होल्ड करना है, होल्ड करके इधर क्लिक करो आप, तो देखो अभी थोड़ा डार्क आ गया। कि इसको नॉर्मल रेड दे देता हूँ। ओके, इसको मैंने नॉर्मल रेड दिया है तो ये आपको समझ में आ गया। सो इतना करने के बाद अभी देखो ये ओके इसे सेंटर में रख दिया मैंने। सो इतना होने के बाद इन सबको सिलेक्ट करके आप क्या करो, कंट्रोल जी बोलो। कंट्रोल जी बोलने से ग्रुप हो गया। अभी इसको और एक बार क्लिक करो। क्लिक करने के बाद ये पॉइंट पॉइंट आ गया। इस पॉइंट पॉइंट को ऐसे क्या है, ड्रैग करके इसे सेंटर में लाता हूँ। जैसे ही सेंटर में लाता हूँ तो स्नैप हो गया। स्नैप होने के बाद छोड़ देना है। अभी कंट्रोल के साथ ऐसे रोटेट करता हूँ, माउस राइट क्लिक करो तो कॉपी हो गया। कंट्रोल आर करता हूँ तो रिपीट हो गया। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी इसमें क्या है, चारों पोर्शन पे मुझे शेड चेंज करना है, तो इसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, फिर से आप interactive fill tool में आ जाओ, एक बार बाहर क्लिक करो। क्लिक करने के बाद इसको सिंगल ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करके interactive fill tool में आना है। आने के बाद अभी देखो नॉर्मल रेड कौन सा है ये सिलेक्ट कर लेना है। शिफ्ट के साथ इन पॉइंट्स को सिलेक्ट कर लो आप। देखो अभी ये तीनों पॉइंट्स नॉर्मल रेड है, तो अभी मैं इसको क्या है नॉर्मल ग्रीन दे देता हूँ। ग्रीन शेड आ गया। अभी ये जो पॉइंट है ये क्या है, डार्क ग्रीन है, तो इसको सिलेक्ट करते हुए ग्रीन में थोड़ी देर तक होल्ड करना है। होल्ड करके ग्रीन डार्क ग्रीन दे दिया मैंने। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी इसी तरह मुझे क्या है इधर ब्लू में ब्लू देता हूँ। सो इसके लिए भी क्या है ऐसे इन तीनों पॉइंट्स को आप शिफ्ट के साथ क्लिक करो। क्लिक करने के बाद नॉर्मल ब्लू दिया मैंने। सो अभी ये जो पॉइंट है इस पॉइंट को सिलेक्ट करके अभी थोड़ी देर तक ब्लू को होल्ड करना है। होल्ड करके एक डार्क ब्लू दे दिया मैंने। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। ओके, अभी इसी तरह क्या है इधर मुझे क्या है एक येलो शेड देना है, तो अभी इसको क्लिक करता हूँ। इन तीनों पॉइंट्स को पहले क्लिक कर लो आप। क्लिक करके अभी क्या है एक येलो देता हूँ। येलो देने के बाद अभी इसमें क्या है ये जो पॉइंट है ये पॉइंट थोड़ा डार्क देना है। सो डार्क के लिए थोड़ी देर तक होल्ड करता हूँ। होल्ड करके इधर क्या है ये शेड दे देता हूँ। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी देखो इतना होने के बाद इन सबको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करके आउटलाइन जो भी है इधर क्रॉस मार्क में आके माउस राइट क्लिक करता हूँ तो ये सब आउटलाइन रिमूव हो गए। रिमूव होने के बाद अभी इसको सिलेक्ट करता हूँ। अगर चाहे तो आप इसको क्या है एक एंगल भी दे सकते हैं इधर, ऐसे ऐसे एंगल देता हूँ। एंगल देने के बाद अभी समझो आपको इसका रिफ्लेक्शन करना है, तो रिफ्लेक्शन करने के लिए अभी क्या है कंट्रोल के साथ ऐसे लेता हूँ, नीचे लिया मैंने। नीचे लेके आपको क्या करना है कंट्रोल जी बोलता हूँ तो ग्रुप हो गया।
ग्रुप होने के बाद आपको क्या करना है, ट्रांसपेरेंसी टूल लेना है। ट्रांसपेरेंसी टूल लेके इसको ऐसे क्लिक करके आप ड्रैग कर सकते हैं। देखो अभी ये ट्रांसपेरेंट हो गया। तो इस पॉइंट को थोड़ा ऊपर लेता हूँ। देखो अभी इसका रिफ्लेक्शन है वैसा लग रहा है। ओके ओके, ये आपको समझ में आ गया। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।